नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Nagender Yadav है। आज का मेरा वीडियो का टॉपिक है, बारिश के दिनों में आपने अक्सर देखा होगा आपके कबूतरों के दड़बे में बहुत सारे मच्छर या मक्खी हो जाते हैं। आज मैं आपको ऐसा एक देसी उपाय बताऊंगा, यदि आप उसका छिड़काव आप अपने कबूतरों के दड़बे के आसपास कर देंगे या कबूतरों को बाहर निकाल करके एक बार उसका स्प्रे यदि आप अपने दड़बे के अंदर कर देंगे तो वहाँ से जितने भी मच्छर और मक्खी हैं वो सारे गायब हो जाएंगे। और आपको पता है कि मच्छर और मक्खी बीमारी फैलाने का सबसे बड़ा एक कारण होते हैं और यदि मच्छर मक्खी से आप अपने कबूतरों को बचाना चाहते हो तो इस विधि को आप नोट कर सकते हो। ये सारी चीज़ें हम सभी के घरों में ईजिली अवेलेबल होती हैं। इसके लिए जो है पांच चीज़ों की ज़रूरत होती है इस स्प्रे को बनाने के लिए और ये सब चीज़ें ईजिली अवेलेबल हैं। आपने देखा होगा नीम की पत्तियाँ, नीम का पेड़ हर जगह अवेलेबल है। आपने करना क्या है, एक किलो नीम की पत्ती लेनी है, यानी किसी भी नीम के पेड़ से जाकर के एक किलो पत्तियां ला करके आप रख लीजिए। सफ़ेदे का पेड़ होता है, इसे इक्लिप्टिक्स बोलते हैं, उसकी जो है 200 ग्राम पत्तियां आप लेकर के आ जाइए, यानी एक किलो नीम की पत्तियां होगी, 200 ग्राम जो है सफ़ेदे के पत्ते हो गए। 200 ग्राम आपने इसमें प्याज रखनी है। प्याज भी हम सबके घरों में इजीली अवेलेबल होती है। चार जो है हमने कपूर की टिक्की रखनी है। कपूर जो आपने देखा होगा पूजा में यूज़ करते हैं, वो चार टिक्की आपने कपूर की लेनी है। और 10 से 15 जो दाने होते हैं लौंग के आपने लेने हैं। यानी पांच चीज़ें जो हैं आपके पास होनी चाहिए इस स्प्रे को बनाने के लिए। सफ़ेदे के पत्ते, नीम के पत्ते, प्याज, लौंग और कपूर। अब इसको बनाने की विधि देख लीजिए कि आपने इसको बनाना क्या है। आपने एक बर्तन लेना है, उसके अंदर जो है दो लीटर के करीब पानी ले लेना है। उसमें आपने सबसे पहले क्या करना है, नीम के पत्तों को पानी में उबलने के लिए रख देना है। उसके बाद आपने जो है 200 ग्राम जो आपके सफ़ेदे के पत्ते हैं आपने उसको उसके अंदर डाल देना है। 200 ग्राम जो प्याज है उसको छोटे-छोटे पीसों में टुकड़े करके आपने उसको पानी में डाल देना है। चार जो कपूर की टिक्की थी आपके पास, सिर्फ चार, आपने उसको पीस करके अपने पानी में डाल देनी है। अब पंद्रह दाने जो लौंग के थे वो आप इस पानी में डाल दीजिए। आपने इस पानी को अच्छे से दो तीन घंटे तक आपने इसको उबालना है। इस पानी को इतना उबलने दीजिए कि जो दो लीटर पानी था उबलते उबलते ये पानी की मात्रा जब तक एक लीटर न रह जाए तब तक आप इसको अच्छे से उबलने दीजिए।
उबलने के बाद आपने करना क्या है, इस पानी को 12 घंटे के लिए ठंडा होने दीजिए। 12 घंटे के बाद आप इसको एक छलनी से छान करके एक बॉटल में भर करके रख लीजिए। ये जो सॉल्यूशन अब आपका तैयार हो गया है, ये हो गया है आपके मच्छर और मक्खी से बचने का उपाय। यानी ये स्प्रे आप जहाँ कहीं भी करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके कबूतरों के दड़बे के अंदर या उसके आसपास एक भी मच्छर या मक्खी आपको देखने को मिलेगा। बहुत ही देसी उपाय है और इसका कोई सबसे प्लस पॉइंट ये है कि उसका कोई साइड इफेक्ट कभी भी बर्ड्स में आपको देखने को मिलेगा। आप इसे विधि अनुसार बनाइए और प्रयोग करके देखिए, आपको इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। जब भी आपने इसको प्रयोग करना हो, जो आपके पास जो आपका सॉल्यूशन जो तैयार हो गया है उसमें आपने करना क्या है, एक बॉटल में पानी लेना है, उसमें आधा पानी लेना है और आधा जो आपके पास स्प्रे है आधा उसको मिक्स करना है। दोनों को मिक्स करके जो आपका स्प्रे बनेगा, अब आप इसका स्प्रे जो है अपने इवन बर्ड्स की बॉडी पे भी कर सकते हो या पूरे दड़बे के अंदर यदि मच्छर या मक्खी ज़्यादा हो गई, उसके आसपास यदि कोई मच्छर मक्खी है वहाँ पर भी आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। यानी बर्ड्स के शरीर पे भी यदि स्प्रे डायरेक्ट लगेगा उसका भी कोई नुकसान नहीं है। तो ये एक बहुत ही छोटा सा देसी फार्मूला है। यदि आप इसको अपनाएंगे तो आप देखेंगे कि आपके कबूतरों के अंदर दड़बे के अंदर या कबूतरों के शरीर भी कभी भी आपकी जो आपको लगता है कि मक्खी की प्रॉब्लम है या मच्छर बहुत ज़्यादा हो गए तो आपको उसके हमेशा के छुटकारा मिल गया। आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया कि कैसे हम एक देसी दवा के द्वारा हम अपने बर्ड्स के ऊपर स्प्रे करके मच्छर और मक्खी से छुटकारा पा सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।